Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो क्लास एट्थ का चैप्टर friction mind map आपके सामने है और क्लास एट्थ के चैप्टर फ्रिक्शन को हम यहाँ पे कंप्लीट करने जा रहे हैं। देखिए तो यहाँ पर फ्रिक्शन के अलग-अलग एक्सपेक्ट दिए हैं कि फ्रिक्शन अलग-अलग जगहों पर कैसे काम करता है। वन बाई वन इनको हमको समझना पड़ेगा कि फ्रिक्शन कैसे काम करता है, तो कहीं ना कहीं से तो उठाना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले यहाँ से उठाते हैं अपन फ्रिक्शन को। ओके, ये देखिए फ्रिक्शन की ये वाली जो चेन गई है, कह रहा friction is a necessary evil. Necessary evil मतलब ज़रूरी वाली बुराई, एक तरीके से ज़रूरी शैतान। एक कुछ ऐसी चीज़ होती है कि ज़रूरी भी होती है और नुकसान भी करती हैं। जैसे कि जैसे रोड पे आप चलते हो तो रोड पे चलने से गाड़ियों के टायर घिसते हैं, ओके, और गाड़ी के टायर क्यों घिसते हैं? क्योंकि रोडें खुरदुरी होती हैं। खुरदुरी होती है मतलब उनमें फ्रिक्शन होता है। बट यदि रोडें रोडें खुरदुरी नहीं होती तो क्या उन पर गाड़ियाँ चल पाती? कभी नहीं चल पाती, स्लिप होती, गाड़ी के टायर घूमते जाते और कुछ कुछ हो नहीं पाता। तो friction is called necessary evil, okay, मतलब ज़रूरी भी है और परेशानी भी है, ओके, ज़रूरत के साथ परेशानी मतलब ज़रूरी वाली परेशानी, ज़रूरी वाली परेशानी, इसको बोलते हैं नेसेसरी इविल। तो फ्रिक्शन की वजह से हम क्या कर पाते हैं? फ्रिक्शन की वजह से हम वॉक कर पाते हैं, क्योंकि फ्रिक्शन नहीं होता तो हम वॉक नहीं कर पाते, राइटिंग लिख पाते हैं। और तो और होल्डिंग ऑब्जेक्ट, आप किसी ऑब्जेक्ट को अगर पकड़ते हो तो वो रुका हुआ है, बिकॉज क्यों? आपके स्किन और उस ऑब्जेक्ट के बीच में लगने वाले फ्रिक्शन की वजह से, नहीं तो वो स्लिप हो जाता। क्या हो जाता? स्लिप हो जाता। यस। <clears throat> अब आइए देखते हैं फ्रिक्शन किन किन चीज़ों पे डिपेंड करता है। ओके, तो फ्रिक्शन डिपेंड ऑन, देखिए कम एंड मोर। फ्रिक्शन जो होता है लेस होता है, कहाँ कहाँ होता है? स्मूथ सरफेस पर। कहाँ पर? स्मूथ सरफेस यानी चिकनी सरफेस पे फ्रिक्शन कम होता है, और रफ सरफेस पर कहाँ होता है? ज़्यादा होता है। मतलब कि जो फ्रिक्शन होता है वो नेचर ऑफ सरफेस पे डिपेंड करता है। ओके, कोई पूछे कि फ्रिक्शन किस पे डिपेंड करता है, तो फ्रिक्शन डिपेंड करता है नेचर ऑफ सरफेस, सरफेस का नेचर कैसा उस पर डिपेंड करता है। ओके, चलिए आइए देख लेते हैं कि फ्रिक्शन को मेनली इफेक्ट करने वाले फैक्टर कौन-कौन से। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई कि फ्रिक्शन को इफेक्ट करने वाले फैक्टर कौन-कौन से हैं। So first is nature of the surface in contact. जो बॉडी है उसके नीचे सरफेस कैसी रखी हुई है, चिकनी रखी हुई है, खुरदुनी रखी हुई है। ओके ओके, तो फ्रिक्शन जो होता है more in rough surface, rough surface का फ्रिक्शन क्या होगा? ज़्यादा होगा। और less in smooth surface, smooth surface का फ्रिक्शन क्या होगा? कम होगा। ओके, हाँ, नेक्स्ट अगला है कि फ्रिक्शन इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि how hard the two substances press together. मान लीजिए जैसे आपकी दोनों हथेलियां हैं, आपकी दोनों क्या हैं? हथेलियां हैं, आपकी दोनों हथेलियां हैं, ये एक हथेली है और इसके ऊपर आपने दूसरी हथेली इस तरीके से रख रखी है। अगर आपकी हथेलियां एक दूसरे से कम प्रेस हैं, मतलब आप ज़्यादा जोर नहीं लगा रहे हो, तो आप एक दूसरे को इसके ऊपर मूव कर पाओगे अप एंड डाउन, और आपको फ्रिक्शन कम लगेगा। अब एक बार सोचो, आप अपनी हथेलियों को बहुत जम के दबाए हुए हो, ओके, मतलब जोर वाला नमस्ते किए हुए हो। अब आप अपनी हथेलियों को एक दूसरे के ऊपर मूव करो, तो अगर आपने यहाँ से प्रेस फोर्स बढ़ा दिया और यहाँ से फोर्स बढ़ा दिया तो अब बहुत जोरों का फ्रिक्शन लगेगा। बोलो लगेगा कि नहीं लगेगा? सो ये डिपेंड करता how hard two substances press together, ये डिपेंड करता है कि कितनी जोर से सबस्टांसेस क्या है, प्रेस्ड हैं।
Then अब आपको लगता होगा कि फ्रिक्शन जो है नीचे वाले एरिया पे भी डिपेंड करता है, तो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात मैं आपको यहाँ बता दूं कि फ्रिक्शन जो होता है वो कभी भी ग्राउंड अपनी सरफेस के एरिया पे डिपेंड नहीं करता, मतलब जो इसके नीचे जो एरिया हुआ करता है इस पर डिपेंड नहीं करता है। एरिया ज़्यादा हो तो भी उतना ही फ्रिक्शन लगेगा, कम हो तो भी उतना ही फ्रिक्शन लगेगा। फ्रिक्शन कंट्रोल इन चीज़ों से होता है, एरिया से फ्रिक्शन का कोई मतलब नहीं है। ओके, एरिया से मतलब होता है प्रेशर का, किससे मतलब होता है? प्रेशर का। फ्रिक्शन से एरिया का कोई मतलब नहीं है। तो एक अच्छी बात निकल करके आई यहाँ पे कि independent of the area of the contact, मतलब जो फ्रिक्शन होता है वो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट के क्या होता है, इंडिपेंडेंट, मतलब फ्री होता है, उस पर डिपेंड नहीं करता है। डन। अब आइए हम बात करते हैं स्प्रिंग बैलेंस। अब भाई आपने स्प्रिंग बैलेंस तो देखा होगा, है ना। स्प्रिंग बैलेंस आपने कहाँ देखा होगा? ये जो जंक सेलर वगैरह हुआ करते हैं, जो जंक खरीदते हैं, हम्म, ये जो जंक लोग खरीदा करते हैं, ये जो है, तो ये जो जंक सेलर्स हुआ करते हैं, आपने देखा होगा, ये लोग क्या किया करते हैं, ये लोग जानबूझ करके ये लोग इस तरीके का बैलेंस इस्तेमाल किया करते हैं। ओके, ये वाला बैलेंस ये लोग इस्तेमाल करते हैं। इस वाले बैलेंस को इस्तेमाल करने से होता क्या है, ये जो स्प्रिंग हुआ करती है, ये स्प्रिंग कुछ देर के बाद में बहुत ज़्यादा जंग लग जाती है। इसमें क्या लग जाती है? इसमें जंग लग जाती है। तो जंग लगने के कारण ये स्प्रिंग परफेक्टली रिलैक्स होती नहीं है, परफेक्टली रिलैक्स होती नहीं है। ओके, रिलैक्स नहीं होती तो रीडिंग क्या बताई जाती है, कम बताई जाती है। मतलब हम ज़्यादा वेट भी चढ़ाएंगे तो रीडिंग जो आएगी कम आएगी, रीडिंग क्या आएगी, कम आएगी। तो ये लोग क्या होते हैं, इसलिए ये वाला स्प्रिंग बैलेंस आपको मोस्टली जो जंक सेलर होते हैं, जिनको अपन लोग लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं कबाड़ी वाला, क्या बोलते हैं, कबाड़ वाला या कबाड़ी वाला जो भी होते हैं, वो लोग के पास आपको ये वाला मिल जाएगा। ओके, चलिए तो खैर अपने टॉपिक पे आते हैं जो हम बात कर रहे थे। सो स्प्रिंग बैलेंस की हम बात कर रहे थे। स्प्रिंग बैलेंस आपने देख लिया क्या होता है। ओके डन, बोलो समझ में तो आ गया ना स्प्रिंग बैलेंस। ओके, ये देखिए कुछ इमेजेस आपके सामने आ रही हैं। ये most commonly use spring balance है। एक दो को मैं जूम करके, एक तो पुराने वाले ये भी हुआ करते थे, बट आजकल जो है इस टाइप के स्प्रिंग बैलेंस इस्तेमाल में लाए जाते हैं। आपने मोस्ट कॉमनली देखा होगा इस टाइप का स्प्रिंग बैलेंस अगर आपने देखा हो तो ये देखिए, ओके यस, इस टाइप का स्प्रिंग बैलेंस आपने देखा होगा। ये स्प्रिंग बैलेंस एक हुआ करता है। ओके, ये भी स्प्रिंग बैलेंस है, ठीक है ना, ये भी स्प्रिंग बैलेंस है, ये थोड़ा मॉडर्न वाला है। ये देखिए ऐसे स्प्रिंग बैलेंस हुआ करते हैं। ओके, और इसमें आप वेट लटका देते हो और ये जो वेट होता है ये मूव हुआ करता है। क्या हुआ करता है, ये मूव हुआ करता है, ऊपर नीचे ये मूव हुआ करता है। तो ये कहलाते हैं हमारे क्या, ये कहलाते हैं स्प्रिंग बैलेंस। ये परफेक्ट पिक्चर आ गई थी इसकी। चलिए आइए तो बात करते हैं नेक्स्ट स्प्रिंग बैलेंस की बात तो हो चुकी है। ओके, सो स्प्रिंग बैलेंस की हम बात कर रहे थे। ये देखिए use of spring balance, spring balance का यूज क्या होता है, तो अभी तो मैंने बता दिया, measuring force acting on the object, object पर एक्ट करने वाला फोर्स, ऑब्जेक्ट पर एक्ट करने वाला फोर्स की किसी ऑब्जेक्ट पर कितना फोर्स एक्ट कर रहा है, इस बात को समझो। जैसे मान लो आपके पास ये कोई स्प्रिंग बैलेंस है, ओके, और स्प्रिंग बैलेंस में यहाँ पे नीचे एक कांटा निकला होता है, हुक जिसको बोलते हैं, और आपने इस पे क्या है, कोई ऑब्जेक्ट आपने आप आपने किसी चीज़ को, कोई थैला है सब्जी का, आपने इसको लटका दिया, यस और नो, ये थैला है उस पर क्या लटका दिया, इस पर लटका दिया। तो ये जो है बैलेंस का जो स्प्रिंग लगी होती है यहाँ से, यहाँ एक पेन लगा होता है, वो नीचे की तरफ खिसकना शुरू हो जाता है, समझ गए ना। ऊपर रहता है सबसे पहले और फिर कहाँ लगना होता है, धीरे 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 वो कहाँ चला जाता है, नीचे चला जाता है। क्यों चला जाता है? क्योंकि इस पर फोर्स लग रहा है। और इस पर फोर्स क्यों लग रहा है? क्योंकि इस थैले पर फोर्स लग रहा है। अब आप कहोगे सर थैले पर कौन सा फोर्स लग रहा है? अरे भाई थैले पर ग्रेविटेशनल फोर्स, उसका वेट फोर्स लग रहा है, कितना? एमजी। कितना लग रहा है? एमजी। इस वजह से वो धीरे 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 नीचे खिसकने लगता है। ओके, तो स्प्रिंग बैलेंस जो है धीरे धीरे आपका वो नीचे खिसकने लगेगा। तो स्प्रिंग बैलेंस का यूज़ क्या होता है? स्प्रिंग बैलेंस का measuring the force acting on the object, object पर लगने वाले फोर्स को कैलकुलेट करने के लिए। Scale indicate the magnitude of the force. जो स्केल होता है ना, किसका, आपके स्प्रिंग बैलेंस का, वो क्या बताता है कि फोर्स कितना है। ज़्यादा होगा स्केल, अगर नीचे ज़्यादा जाएगा तो फोर्स ज़्यादा होगा और कम जाएगा तो फोर्स कम होगा। डन, ओके। चलिए देखिए, आइए और ज़्यादा क्लियर करता हूं मैं। ये देखो, ये वेट दिया रहा है, न्यूटन की रीडिंग लगी हुई है, ओके। और ये सबसे ऊपर आपको दिख रहा है, ये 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 एक ऐसा कांटा जैसा दिख रहा है ना, जैसे जैसे आप इस पे वेट बढ़ाते जाओगे ये कांटा क्या होता जाएगा, नीचे खिसकता जाएगा। तो फोर न्यूटन पे आ जाएगा, एट न्यूटन पे आ जाएगा, ट्वेल्व न्यूटन पे आ जाएगा, सिक्सटी न्यूटन पे। हाईएस्ट ये कितने न्यूटन लोड वियर कर सकता है?
Two thousand
twenty, two thousand नहीं, टू, हाँ टू थाउजेंड ग्राम्स है, टू थाउजेंड क्या ग्राम्स है। एंड यहाँ पे कितना है, ट्वेंटी न्यूटन। कितने न्यूटन?
twenty
twenty newton. तो हाईएस्ट ये ट्वेंटी न्यूटन का लोड वेयर कर सकता है। समझ गए ना? अब तो बिल्कुल क्लियर हो गया ना इसको देख करके। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यस, हाँ, तो ये बात कर ली मैंने। तो स्केल क्या इंडिकेट करता है? स्केल इंडिकेट करता है मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड का मतलब क्या होता है कि कितना ज़्यादा है। मैग्नीट्यूड मतलब कितना ज़्यादा, एक मतलब मैथमेटिकल नंबर को मैग्नीट्यूड बोला जाता है। अमाउंट बताता है मैग्नीट्यूड की कितना ज़्यादा अमाउंट है। ओके डन, सो ये हो गया है। अब बात करते हैं, देखिए एसेंशियल एस्पेक्ट ऑफ it. भाई किसके एसेंशियल एस्पेक्ट की बात हो रही है? फ्रिक्शन के। ओके, फ्रिक्शन के एसेंशियल एस्पेक्ट ऑफ it मतलब फ्रिक्शन जरूरी इतना ज़्यादा क्यों है, इसके एसेंशियल एस्पेक्ट की बात करते हैं। So can't hold glass tumbler greasy glass without it. Okay, can't hold glass tumbler greasy glass without it, मतलब कि भाई आप देखो, अगर आपके हाथों में फ्रिक्शन नहीं होता तो आप ग्लास टम्बलर को क्या होल्ड कर पाते? नो। ओके, ग्रीसी ग्लास मतलब कि चिकना ग्लास जो होता है, बहुत ज़्यादा चिकना ही होता है ग्रीसी ग्लास, आया ना, उसको आप होल्ड नहीं कर पाते।
डन ना? जब आप मतलब नया नया ग्लास आपके घर में आता तो पेपर से रैप रहता तो आप बड़ी आसान सुविधा से उसको निकालते हो, बड़े आराम से निकालते हो, कहीं स्लिप ना हो जाए, क्योंकि आपकी उंगलियों में तो फ्रिक्शन ज़्यादा है, मगर पेपर में फ्रिक्शन क्या होता है, कम होता है, तो उसको आप बड़े आराम से निकालते हो। Couldn't write the pen pencil, अगर आपकी पेन और निप में कहीं पर फ्रिक्शन नहीं होता तो क्या आपकी पेन चल पाती पेपर के ऊपर? नो वे, बिल्कुल नहीं चल पाती। क्या फ्रिक्शन नहीं होता तो आप मूव कर पाते? बिल्कुल मूव नहीं कर पाते। क्या फ्रिक्शन नहीं होता तो चीज़ें रुक पाती? अगर रोड में, अगर रोड खुरदुरी नहीं होती तो क्या ब्रेक लगाने से चीज़ें रुकती चीज़ें कि नहीं रुकती? कभी नहीं रुकती। Okay, change the direction of the motion, और फ्रिक्शन लगाने से ही क्या होता है, मोशन की डायरेक्शन चेंज होती है। होती कि नहीं होती है? यस और नो? मतलब आपको फ्रिक्शन लगाने से ही डायरेक्शन क्या होती है, चेंज हुआ करती है। मतलब मोशन, डायरेक्शन ऑफ मोशन को चेंज करने में भी फ्रिक्शन का ही रोल है। जैसे आप चल रहे हो, अगर आपको अपनी गाड़ी को मोड़ना है, डायरेक्शन चेंज करना है, तो जब आप अपने टायर को मोड़ते हो, टायर को क्या करते हो, मोड़ते हो, गाड़ी के टायर को मोड़ते हो, तो उससे क्या होता है, फ्रिक्शन थोड़ा बहुत चेंज होता है। ओके, किसी तरफ ज़्यादा हो जाता है, किस तरफ कम हो जाता है, उसकी वजह से जो गाड़ी होती है मुड़ जाती है। ओके, नेक्स्ट अगला, अगर फ्रिक्शन नहीं होता तो no building can be constructed. सोचो एक ईंट अगर दूसरे ईंट पे फिसल जाती तो ऐसी वर्टिकल ईंटें बिल्डिंग बनती है ना बड़ी बड़ी, तो वर्टिकल ईंटें होती तो एक ईंट के ऊपर अगर दूसरी ईंट फिसल जाती, बिल्कुल चिकनी होती, तो क्या ईंटें इतनी सही रख पाती क्या कि नहीं रख पाती? अगर ईंटें एक दूसरे के ऊपर फिसल जाती तो लग पाती क्या? नहीं लग पाती। तो बिल्डिंग बनने में, कंस्ट्रक्शन में किसका हाथ होता है? फ्रिक्शन का। Able to read black board at some chalk particle stick due to the friction. Even black board हमारे स्कूल में जो होता है उसमें जो चौक चिपकती है वो भी किसके कारण होती है? फ्रिक्शन के कारण। अगर आप बिल्कुल चिकना ब्लैक बोर्ड ले लो, एकदम बिल्कुल पॉल, बिल्कुल चमकता हुआ, तो बहुत चिकना हो प्लास्टिक का एकदम, है ना, तो उस पर क्या चौक चिपकेगी? नहीं चिपकेगी। आपने देखा होगा स्कूल का ब्लैक बोर्ड खुरदुरा होता है और जितना अच्छा रफ ब्लैक बोर्ड होता है उतनी ज़्यादा चौक चिपकती है। सही है no? Okay, so this is the use of friction. Essential aspect की बात करते हैं। Now <coughs> rate of the friction, देखो भाई अब फ्रिक्शन को बढ़ा भी सकते हो और घटा भी सकते हो। So rate of the friction मतलब you can increase the friction और you can decrease the friction. So दो बातें होती हैं, reducing the friction and increasing the friction. कहीं कहीं पर आपको फ्रिक्शन रिड्यूस भी करना पड़ता है, जैसे मशीनों में, जैसे आपकी गाड़ी में, साइकिल में। तो साइकिल में, गाड़ी में जब मशीनरी पार्ट्स रोटेट होते हैं तो उनके बीच में फ्रिक्शन बहुत बढ़ जाता है, बढ़ जाता है ना, तो उसको रिड्यूस करने के लिए क्या करते हैं, आप ऑयल डालते हैं। क्या डालते हैं? ऑयल डालते हैं। गाड़ियों में ग्रीस लगाते हैं, लगाते हैं ना, तो ऑयल ग्रीसिंग वगैरह करते हैं, जिससे कि क्या होता है उनको फ्रिक्शन कम हो जाता है। तो वो पर्पस क्या होता है वहाँ पे साइकिल में भी हम ब्रेक्स वगैरह में फ्रिक्शन, क्योंकि हम ब्रेक के लीवर को आए दिन आगे पीछे करते हैं, तो हम चाहते हैं कि उसमें फ्रिक्शन ना हो, जाम ना हो जाए और बहुत स्मूथ मूव करे। यस और नो?
स्मूथ मूव करे। इसके लिए हम क्या करते हैं, उनकी कॉन्टैक्ट सरफेस को क्या करते हैं, स्मूथ करते हैं। क्या करते हैं, कॉन्टैक्ट सरफेस को स्मूथ करते हैं। So we use lubricant, we use lubricant. So we can use lubrications और lubricant to remove the, I can say कि फ्रिक्शन को रिमूव किया जा सकता है, उसको आप थोड़ा सा कम कर सकते हो। क्या कर सकते हो, कम। फ्रिक्शन को रिमूव तो करने वाली कोई बात ही नहीं है, फ्रिक्शन को आप रिमूव कर ही नहीं सकते, चाहे जो कर लो। चलिए अब फ्रिक्शन को इंक्रीज करना, फ्रिक्शन को इंक्रीज करना भी बहुत आपके काम की चीज़ है। जैसे जिन अभी जिन स्लीपर्स को मैं, जिन चप्पलों को मैं पहना हूँ उनसे मैं बहुत परेशान रहता हूँ। क्यों? क्योंकि कारण ये है कि मेरे घर में जो फर्श है यहाँ पे बहुत स्मूथ है, आपने देखा होगा टाइल्स की फर्श है, और ये इसमें ये मेरे पास जो रबर की फोम की चप्पलें हैं बहुत ज़्यादा स्लिप होती हैं। क्या होती हैं? बहुत ज़्यादा स्लिप, मतलब मैं एक वेलोसिटी से ज़्यादा इस पर अगर दौड़ूंगा तो मेरे गिरने के पूरे पूरे चांसेस हैं। यस और नो? तो मेरे को यहाँ पर कैसे, मेरे को यहाँ पर सरफेस, मेरे को फ्रिक्शन चाहिए, तो फ्रिक्शन करने के दो तरीके हैं, या तो अपनी मैं फर्श उखाड़ करके यहाँ पे गिट्टियाँ वगैरह डलवा लूँ, तो क्या वो पॉसिबल है? तो क्या करना पड़ेगा भाई, मेरे को अपनी चप्पलों को सही करना पड़ेगा। इसलिए आपने देखे होंगे खिलाड़ी लोग जो क्रिकेट के मैदान में लोग यूज़ करते हैं शूज़ वगैरह, उनमें स्पाइक्स निकले होते हैं, कांटे निकले होते हैं, है ना। तो अगर आपको फ्रिक्शन को कम बढ़ाना है तो आप कैसी सरफेस यूज़ करिए, बिल्कुल रफ सरफेस। कैसी यूज़ करिए? रफ सरफेस। तो कभी भी आप अगर चप्पलें वगैरह लेने जाएं तो एक बार ज़रूर पीछे का हिस्सा देख के चप्पलों में लें कि पीछे का हिस्सा चप्पल और जूते का बिल्कुल फ्लैट, बिल्कुल चिकना तो नहीं है एकदम। अगर एकदम स्मूथ है, उसमें कोई क्रैक्स वगैरह मेंटेन नहीं है, मतलब ये समझिए कि उसको पहनने में आप स्मूथ सरफेस में गिरेंगे। Done, yes. So provide better grip, then make surface rough. Friction को बढ़ाने के लिए सरफेस को रफ कर दो। Okay, thread the tyres of cars. हाँ देखिए, thread, treated the, treated the tyres of cars, हाँ ट्रीटेड है। कार के जो कार और बाकी व्हीकल्स के जो टायर्स होते हैं, आपने देखा होगा उसमें कट्स लगे रहते हैं, बीच बीच में गैप्स बने रहते हैं, देखिए ना। और ट्रैक्टर में तो देखा होगा इतना बड़ा बड़ा बीच बीच में गैप, गैप हुआ करता है, होता है कि नहीं होता है? ट्रैक्टर के जो चके होते हैं उनमें बीच बीच में इतने बड़े बड़े गड्ढे हुआ करते हैं। यस और नो? Because tractor जो होता है खेत में जाता है, चिकनी मिट्टी में जाता है, जहाँ पर फ्रिक्शन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि ट्रैक्टर को किसके साथ इनकाउंटर करना पड़ता है? चिकनी मिट्टी के साथ। समझ में आया? ओके, सो ये हो गया है। अब इसके बाद अगला टॉपिक है फ्रिक्शन is an evil, मतलब फ्रिक्शन जो है नुकसान कैसे करता है। ओके, अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो अगला पार्ट है वो है फ्रिक्शन एज ए इविल, मतलब फ्रिक्शन हमारे लिए नुकसान कैसे करता है। देखो वियरिंग ऑफ मटेरियल, आपको सबको पता है कि जो फ्रिक्शन होता है वो वियरिंग एंड टेयरिंग करता है, मतलब चीज़ों को ख़राब कर देता है घिस घिस करके। जैसे हमारी गाड़ी के जो टायर होते हैं उनको रेगुलर इंटरवल में तीन से चार साल में हमारी बाइक्स के टायर को हमको बदलना चाहिए, क्योंकि वो घुल जाते हैं। क्या हो जाते हैं?
और उनके जो क्रैक्स वगैरह होते हैं वो पूरे तरीके से मिट जाते हैं, जिससे कि गाड़ी ब्रेक मारने पर भी रुकेगी नहीं। समझ गए ना? क्योंकि चिकना टायर हो जाएगा तो एक्सीडेंट होने के चांसेस हो जाते हैं। और देखो वेयरिंग मटेरियल में हमारी चप्पलों के सोल्स ख़राब हो जाते हैं, चप्पलों के सोल्स जो होते हैं एकदम चिकने हो जाते हैं, ओके। और इसको वेयरिंग आउट मटेरियल को बचाने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? बॉल बेयरिंग का। किसका यूज़ करते हैं? बॉल बेयरिंग का। आपने देखा होगा पंखे वगैरह जब खुलते हैं तो आपने देखा होगा कुछ इस तरीके की चीज़ पंखे के अंदर से निकली होगी। ये ऐसा होता है, यहाँ बीच बीच में छर्रे पड़े होते हैं, है ना? इसको बोलते हैं वॉल बेयरिंग। क्या बोलते हैं? वॉल बेयरिंग। तो ये क्यों यूज़ किया जाता है? ये वॉल बेयरिंग इसलिए यूज़ किया जाता है कि जैसे जो भी रोटेटेबल पार्ट्स हैं, जो भी घूमने वाली चीज़ें हैं, उनके अंदर ये रहेगा ना तो ये चीज़ों का फ्रिक्शन कम कर देगा। क्या कर देगा ये? फ्रिक्शन कम कर देगा और इससे ज़्यादा गर्मी उत्पन्न नहीं होगी, इससे ज़्यादा हीट प्रोड्यूस नहीं होगी। तो वॉल वेयरिंग जो है फ्रिक्शन को कम करने का बहुत ही बेजोड़, बहुत ही लाजवाब तरीका है। समझ में आया? ओके, ये देखिए आपके सामने मैं एक वॉल वेयरिंग दिखा रहा हूँ, टिपिकल बॉल वेयरिंग है ये। ये देखो इसके अंदर एक रोटेटेबल पार्ट है, इसको भी घूमना है। ओके, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ओके, और इसके ऊपर ये है, और ये देखो इसके अंदर क्या पड़े हुए हैं, छर्रे पड़े हुए हैं। क्या पड़े हुए हैं? छर्रे। तो मतलब ये देखो कि ये वाला जो आउटर पार्ट है ये इसके ऊपर क्या करेगा, घूमेगा। ये इसके ऊपर क्या करेगा, घूमेगा। ओके, तो ये जो होता है, अगर सोचो आप कि अगर ये इसके डायरेक्ट कांटेक्ट में होता तो बहुत सारी गर्मी निकलती कि नहीं निकलती, घिसता कि नहीं घिसता। बट अब ये इसके डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं है, वॉल बेयरिंग की वजह से ये इसके डायरेक्ट कांटेक्ट में आने से बच गया। यस और नो, है ना? तो इसलिए ये ये बॉल बेयरिंग बहुत बढ़िया चीज़ है फ्रिक्शन को कम करने के लिए। आपने देखा होगा कभी-कभी आपके घर के पंखे से चूं चूं की आवाज़ आने लगती है, बहुत ज़ोर की आवाज़ आने लगती है, खड़खड़ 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 पंखे की आवाज़। तो आप किसी मिस्त्री को लाओ तो वो क्या कहेगा, भाई ये सब बॉल बेयरिंग ख़राब हो गई है और आपको इस बॉल बेयरिंग को बदलना पड़ेगा। तो फिर आप मार्केट में जाते हो और नई वाली बॉल बेयरिंग लेकर के आते हो और आप नई मार्केट से इसको लगा देते हो। समझ गए ना? तो ये बॉल बेयरिंग ये कंसेप्ट है किस चीज़ को मेंटेन करने का, फ्रिक्शन को कम करने का। डन। चलिए, तो ये हो गई बहुत बढ़िया बात, वॉल बेयरिंग की बात कर ली आपने। देन इसके बाद steps of stair, parts of machine. जी हाँ, steps of stair and parts of machine with wearing of out of material. जो ए, मतलब फ्रिक्शन की वजह से जो स्टेयर सीढ़ियों के हिस्से आपने देखे होंगे वो रफ हो जाते हैं। सीढ़ियाँ स्पेशली लकड़ी की जो सीढ़ियाँ होती हैं उनमें आपने देखे होंगे बड़े बड़े क्रैक्स आ जाते हैं। क्या आ जाते हैं? बड़े बड़े क्रैक्स, क्योंकि लोग चलते हैं उनमें पैर पड़ता है तो उससे क्रैक्स आ जाते हैं। ओके, तो ये हो गई। अच्छा, फ्रिक्शन से क्या प्रोड्यूस होती है? हीट प्रोड्यूस होती है। क्या प्रोड्यूस होती है? हीट प्रोड्यूस होती है जब चीज़ें घिसती हैं तो। देन इसके बाद deliberate increase in friction. Okay, <clears throat> अगर आपको फ्रिक्शन को जानबूझ करके इंक्रीज करना है तो आप क्या करिए, deliberate increase in friction. Friction को इंक्रीज करने के लिए क्या किया जाता है, देखिए सोल्स ऑफ शूज ग्राउंड, मतलब ग्राउंड के जो शोल्स होते हैं, है ना, उनको एक अलग तरीके से किसे स्पाइक्स तरीके से बनाया जाता है है ना? तो इससे कि फ्रिक्शन क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। जैसे खिलाड़ी फिसल के गिरते नहीं है, खिलाड़ी फिसल के गिरते नहीं है।
नहीं गिरते।
दूसरा है ब्रेक सिस्टम इन व्हीकल्स, समझ गए ना, गाड़ियों में यूज़ करा जाता है फ्रिक्शन इंक्रीज करने के लिए ब्रेक सिस्टम का। ब्रेक सिस्टम के लिए क्या है, फ्रिक्शन ज़्यादा होना चाहिए कि कम होना चाहिए?
ज़्यादा हो।
ज़्यादा, तभी तो गाड़ी रुकेगी। तो क्या करा जाता है कि फ्रिक्शन के लिए एरिया, कॉन्टैक्ट एरिया को पास में लाया जाता है, दो एरियाज को, दो सरफेसेस को, एक खुरदुरी वाली को मेन जो मूव कर रही होती है, और ब्रेक सिस्टम में भी फ्रिक्शन का इस्तेमाल होता है। अब फ्रिक्शन के हम टाइप की बात करते हैं। देखिए फ्रिक्शन कई टाइप का होता है, एक होता है रोलिंग फ्रिक्शन, एक होता है स्लाइडिंग फ्रिक्शन, एक होता है फ्लूइड फ्रिक्शन। तो रोलिंग फ्रिक्शन क्या होता है, जैसे मान लीजिए आप अपने घर में कोई आपके यहाँ गैस सिलेंडर आया है, ओके, तो गैस सिलेंडर को क्या करते हैं आप लेटा लेते हैं और उसके बाद उसको लुढ़काना शुरू कर देते हैं, यस और नो, क्योंकि आपको मेहनत ना करनी पड़े। दूसरा, अगर आपके पास कोई कार्टून है तो आप उसको घसीट के लेकर के, कार्टून यानी कि कोई बड़ा सा बॉक्स है तो उसको घसीट कर ले लेकर के जाते हैं, तो जब आप घसीटते हैं तो उसको बोलते हैं स्लाइडिंग फ्रिक्शन। क्या बोलते हैं? स्लाइडिंग। बट आपकी चीज़ जैसे ये है, इसको अगर मैं घसीटूंगा तो ये स्लाइडिंग है, बट इसी को मैं रोल करके ले जाऊँ तो कौन सा फ्रिक्शन होगा? रोलिंग फ्रिक्शन। एक होता है फ्लूइड फ्रिक्शन। जब आपकी कार चलती है रोड पे तो सामने से हवा आती है और हवा क्या करती है, आपकी कार को फ्रिक्शन अपोज करती है, तो इसको हम बोलते हैं क्या? फ्लूइड फ्रिक्शन। समझ में आ गया? तो ये हो गए टोटल ऑफ टाइप के हमारे फ्रिक्शन। और आ, सारे के सारे एस्पेक्ट यहाँ पे जितना भी टॉपिक इसमें दिया गया है माइंड मैप में, हमने वो कंप्लीट कर लिया है। ओके, अब आप इसको एक बार पढ़िए और बताइए कहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है, तो उसको हम आगे डिस्कस करेंगे। Thank you.